हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ mutton masala boti की recipe जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अंदर से एकदम जूसी और ऊपर से एकदम क्रंची बनकर रेडी होती है। झटपट दस मिनट में बनकर रेडी होती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। बहुत ही नई और यूनिक रेसिपी है, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, टू के जी मटन लेंगे। तो मटन को हमने सबसे पहले तो अच्छी तरीके से वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद में हम इसे निथार लेंगे। इसमें बहुत कम यानी बिल्कुल नहीं के बराबर वाटर होना चाहिए। अब इसमें क्या करेंगे, हम नमक डालेंगे वन टीस्पून, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। अब इसे हमें रखना नहीं है, इसे हमें थोड़ा सा बॉईल कर लेना है। तो एक कुकर लेंगे, इसमें सारे मटन के पीसेस डाल लेंगे। तो जो पीसेस हमने एकदम छोटे छोटे रखे हैं, अगर आपको बड़े रखना हो तो आप बड़े भी रख सकते हैं। दो से तीन सीटी लेंगे और इसके अंदर का जितना भी वाटर है वो अलग निकाल लेंगे और इसकी खाली बोटियाँ बोटियाँ जिस पॉट में हमने जो मटन के अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट मिलाया था ना जिस बॉल में, तो उसी बॉल में हम ये वापस से ले लेंगे। अब यहाँ पर एक कप भरकर हम दही लेंगे और फिर फिर से हम वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट लेंगे, टू टेबल स्पून शेजवान सॉस लेंगे। ऑप्शनल है, अगर आपको डालना हो तो डाल सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। वन टीस्पून धनिया पाउडर लेंगे और वन टेबल स्पून कूटा हुआ धनिया लेंगे। यहाँ पर चटाकेदार जो चटपटा मसाला आता है ना, वो तो वो लिया है। अगर आपके पास चटपटा मसाला ना हो तो वन टेबल स्पून चाट मसाला लेंगे, वन टेबल स्पून जो है तो चिली फ्लेक्स लेंगे, एक अंडा लेंगे, चार से पाँच टेबल स्पून भरकर यहाँ पर हम जो है तो राइस फ्लावर लेंगे। अगर आपके पास में राइस फ्लावर ना हो तो आप कॉर्न फ्लावर भी ले सकते हो, जो भी आपके पास में अवेलेबल हो वो डालेंगे। और फिर थोड़ा सा जो है तो हम रेड फूड कलर डालेंगे। तो हमने पहले फोर टेबल स्पून राइस फ्लावर डाला, तो उसमें हमें थोड़ा और भी ज़्यादा चाहिए था, क्योंकि इसमें जो है तो लहसुन अदरक डालने के बाद में ना जो मटन है उसका जो वाटर होता है वो निकल आता है, तो इसलिए हमें और फिर से हमने टू टेबल स्पून राइस फ्लावर इस्तेमाल किया। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे एक से डेढ़ घंटा फ्रिज में हम रख देंगे ताकि बोटियों को अच्छी तरीके से मसाला लग जाए। और इस तरीके से मसाला लगा के आप एक से डेढ़ महीना भर इसे स्टोर भी कर सकते हो। और अगर आप यहाँ तक की वीडियो देख चुके हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो एक से डेढ़ घंटा हो चुका था, हम एक आयरन की यानी लोहे की कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। तो ऑयल हमें इतना डालना है कि बोटी अच्छी तरीके से डीप हो जाए। ऑयल को जो है तो मीडियम टू लो फ्लेम पर हम गरम करेंगे और फिर गरम गरम ऑयल में इसे फ्राई करेंगे। सात से आठ मिनट लगेंगे हमें फ्राई करने में, लेकिन एकदम फुल फ्लेम पर भी नहीं रखना और एकदम स्लो फ्लेम पर भी नहीं रखना, मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई करना है। सात से आठ मिनट में बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी और क्रंची जो है तो फ्राई होकर रेडी हो जाते हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये फ्राई हो जाते हैं और बहुत ही आसानी से दस मिनट में बनकर रेडी होते हैं। बच्चों को, हर किसी को जो है तो ये मसाला बोटी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो इस Bakra Eid ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो इस तरीके से हम जितना भी हमारा बोटियों को हमने मसाला लगा के रखा है ना तो सारा ही हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे करके। अब क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे और प्लेट में जो है तो ये बोटियाँ निकाल लेंगे हम। और जो हमारा सेकंड बैच है वो भी इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक बोल लेंगे, मैं आपको इसका आवाज़ भी सुनाऊँगी कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनकर रेडी हुए, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अब एक बोल में निकालेंगे, इसमें फिर से हम चटकारा जो मसाला होता है वो डालेंगे। मैंने बहुत सारी रेसिपी में आपको ये मसाले की रेसिपी दी हुई है, अगर आपके पास में ना हो तो आप इस टाइम पे चाट मसाला यूज़ कर सकते हो या फिर आमचूर मसाला यूज़ कर सकते हो। अब मसाला डालने के बाद में फिर हम इसे एक बॉल में नीचे ऊपर करेंगे ताकि सारा मसाला लग जाए। और मैं आपको एक तोड़ कर बताऊँगी कि कितनी अंदर से जूसी बनी है और ऊपर से क्रिस्पी बनी है। तो लीजिए गाइस, यहाँ पर हम नींबू के और प्याज के लच्छों के साथ में इसे सर्व करेंगे इसे सर्व करेंगे।
करेंगे।
तो आई होप गाइस आपको ये सुपर डिलीशियस मसाला बोटी की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का जो है तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।